आँम काली काली महाकाली काली के परवेश्वरी शर्वान निकरी देवी नाराइनी नमासकते आँम कीम दीम छीम हरीम देम करीम हरीम सबी लोगों को जै शिराव जै हरमाजी महराज की आज हम माता बिंदवाशनी का एक दिव बशी घरण मंत्र के बारे में जानकारी देने वाले हैं माता बिंदवाशनी का यह मंत्र बहुती सक्तसाली है जिनके घर में अक्सर कलाह मची रहती है लडाई जगडे होते रहते हैं मान सम्मान की प्राप्ती नहीं हो पाती क्योंकि एक दूसरे की कोई भी बात मानने के लिए तयार नहीं होता हर चौथे शे पाचवे घर में यह समिश्या होती ही होती है भाई बहन की बात नहीं मानता पती पत्नी की बात नहीं मानता या पत्नी पती की बात नहीं मानती माता पिता बात नहीं मानते एक दूसरे को शमज ही नहीं पाते और घर में कलह का कारण बन जाता है इस बज़ए से बहुत शारी शाय होती है जन जीवन घर परिवार पूरा अस्ति बस्ते रहता है इसके देखिये कई कारण है कई लोगों के यहां तो नकार आत्मा पूर जाके प्रिवाह के कारण एशा होता है कई लोगों के यहां उच्छाटन जैशी तंद्र करियाय करी जाती है उसके कारण भी एशा हो जाता है और कई घरों में ग्रह दोश की शमश्या होती है ऐसे में भर में कलाह मची रहे हैं। आज हम माता बिंदवासनी का जो मंतर आपको बताने वाले हैं यह हम बहुत सालों से प्रियुग कर रहे हैं और इश्य मंतर की विफलता हमने आज तक कहीं नहीं देगी। इस मंत्र को अधियाप रित्य प्रतिदिन अपने दैनख विंचर्या में चाप करना शुरू कर देते हैं तो आपके ग्रह ने चत्र भी शांत होते हैं प्रेत बाला भी शांत होती है । कि माता अबन्दवाश्नी का मंत्र है कहा जाए तो प्रेत नासा को, ब्याधी नासा को, संकट नासा को, रोग नासा को मंत्र जादा है लेकिन यह घर की कलाहदूर करने के लिए, शम्मोहन करने के लिए, बशी करन करने के लिए बिशेश तया प्रियोग के जाता है अक्सर देखा जाता है कि हम मित्र मित्र भी आपस में लड़ जाते हैं ऐसे समय में भी इस मंत्र का अब्यक्ति का दर नाम से भी प्रियुक्ट के जा सकता है कि जैसे कोई बिशेश हमारा मित्र है उसे हमारी पट नहीं रही है रचनी रही है लेकिन उसकी विना हमारा चल भी नहीं रहा है, पहले अच्छे मित्र थे और कई बार कुछ गलत प्हेंगियों के कारण ऐसी से मिश्याय उठ्पन है, उस शमय भी इश्मंत्र का प्रियोग के जाता है, लेकिन घर में एदि नकारात्मा पूर्जा का घुरवाय है, तब भी आ बढ़ गई है, नकारात्मा पूर्जा के कारण कोश्च में भी इश्मंत्र का आप प्रियोग कर सकते हैं, हमने का सरविगून शम्पन मन्त है, और हमारा मानना तो यह है, इश्मंत्र को नोरात्रों में जैसे शिद्धिके जाता है, नोरात्रों में आप किशी भी दिन सिद सर्थिमी के दिन इस मंत्र का आप शिद्धिकरण कर सकते हैं, कि नोरात्रों में इसकी संख्या भी कम हो जाती है, और यह मंत्र शिद्धिक हो जाता है, लेकिन यह ज़रूरी नहीं है कि आप इस मंत्र को शिद्ध करें ही करें, इस मंत्र को हमने बताया, आप अपकी देने क लिए ग्यार्मा दिन नहीं हुजड़ेगा और आपके घर में परिब़तन नजर आने Liगेगा है और आपकी घर में बात नहीं मानता आपकी कुई मिर्यादा नहीं करता आपका कोई शंबान नहीं करता इस मंतर पाठव σε आपके घर में तुरंत ही बदलाओ आएगा और आपको यह बदलाव समझ में भी आएगा कि हमारे घर में कुछ ना कुछ बदलाव हो गया है सबके मन में प्यार की भावना जागेगी और लाश्ट नहीं कला है समाप्त हो जाएगी अब वह कला है नकारात्मा कूर्जा के कारण भी हो जबती है तो नकारात्मा पूर्जा समाप्त हो जाएगी किसी ने उचाटन तंत्र जी ग्रियान की तो वह भी समाप्त हो जाएगी इसके अलावा प्रितखवाधा है क्या है करान भी एसी समस्याय उस्वाह उफणद्ञ हो जाधे तो वह सारी आप इन नोरती दी करने हैं तो कोई बात नहींट नहीं करके एजिसी दिन पाद करना सुरू कर भीजिए, जब इसका महूर्थ आए जैसे की हूली आती है, फिर दीपवली भीमी थी, घ्टोसनी येकादस्य भीमी है, नौरात्रे है, गुप्त नौरात्रे है, बहुत सारे ऐसे अहूरत आते हैं, तब इस मंत्र का आप शिद्धी करण कर सकते हैं, इसके अलावा कोई बिस्येस सरवार शिद्धीयोग हो या ग्रहनकाल हो, उस शमय भी इस मंत्र का आप शिद्धी करण कर सकते हैं, और इस मंत्र को शिद्ध करना भी बहुत आसान है, महिल नहीं ना कहीं छती होती है दिया शुरक्षा प्रवंधन नहीं कर पाते हैं शुरक्षा प्रवंधन का मतलब है जैसे कि आसन बांधना घर का कीलन करना शरीर का बंधन करना काया बंधन करना तमाम प्रकार के बंधन होते हैं शुरक्षा का बच्राण करना इस सारी चीजे हमें अन्न मंत्रों में कर्मी ही कर्मी पढ़ती हैं खासका शाबर मंत्रों में लेकिन इस मंत्र में ऐसा कुछ नहीं है आपको इसी भी शुरक्षा की ज़गवत नहीं है जब इस मंत्र का आप जावल सुरू करेंगे बित परती दिन यह яр शिद्य करने के बाद इस मंत्र का प्रियोग करना शुरू करेंगे तो अपने आप यदे आप 수रीर की शुर्शा हो जाती है यह मंत्र कवज के रूप में भी कारश्चता है जिसे कि आपको लगता है कि हमारे आसपास कहीं नकारात्मा कूर्जा का अभाय हो रहा है या हमारे घर में नकारात्मा कूर्जा ज़्यादा बढ़ रही है उस समय भी इस मंत्र का आपत्रियोग कर सकते हैं यह आपने इस मंत्र को शिद्ध किया है तो आप इस मंत्र का इंक्याउन बार पाठंग करिए जल को अभी मंत्रत करिए और अपने पूरे घर में गव मूत्र उस जल में मिलाकर उस जल का अपने घर में छिड़का उपड़ आ रिए आपके घर से समस्त प्रकार की नखारत्मा पूर्जा दूर हो जाएगी चलिए मंत्र को हम सिर्वन कराते हैं बैसे भी यह मंत्र हम सिर्वन कराने वाले हैं आप यह वीडियो देख रहे हैं इसके बाद आप इस मंत्र को सिर्वन कर लेटेगा तो इस मन्त की जो उर्जा तरंगे हैं आपके सरीर में प्रवेश कर जाती हैं और आपकी हर कोशिका को परिबर्टित करती हैं और एक्टिब भी करती हैं और ऐसी कोशिका हैं जो आपके सरीर में प्रोध पैदा करती हैं नकारात्मा उर्जा बढ़ाने का कार करती हैं जिससे आपके घर में कलाहे इत्यारी चीजें होती हैं, उन सारी चीजें को शांध कर देती हैं, चलिए मंत्र का एक बार स्रिवन करते हैं, और प्रयास आप ये करिएगा, कि पूरे घर को यह मंत्र स्रिवन करने की अपसलाह दीजिएगा, और पूरे घर के जब लोग इस मंत्र को स् करेंगे तो मंत्र अपने आप कंधस्त हो जाएगा हो जाए तो नित्य प्रति दिन सुबह हर्व्यक्ति शिनान करता है अपने भगवान इश्ट्र को फूजन कर ये धान करिये मनन करिए धूप नेवी धर्बण करिए और उसी बीच मैं थोड़ा सा पांच मिनट का समय निकालकर एक कीश बार इस मंत्र का आप पाठन करिए तो अतिलाब दिखने को मिलता है तो ऐसा को आप करते रहेंगे तो हर परकार के नकार अपना कूर्जा भी दूर होगी और सभी परकार के तंत्र भी नश्ट करोंगे और खासकर घर की कला है भी शमाप हर व्यक्ति आपको दुतार देता है Zhihhui के द्वारा अगुए होती है लेकर comfort नेए लेकिनग बने होते हैं एदि कोश उपाय से उसे कार से किशी का कोई नुक्सान नहीं है, किशी की कोई धानी नहीं है, तो जी अवश्य ही वह है आपकी बात मान लेगा और आपका रोका हुआ कार बन जाएगा, अब इन सब चीजों को देखिए विस्तार से बताना थोड़ा सा अच्छा नहीं है, आ आपकी हमने जो बताया, इतनी समिष्या लगभाग होती हैं, उन सारी समिष्याओं से चुक्तारा पाने के लिए आप इस बंत का प्रियोग अवश्य करिए, चलिए, अब हम मंत्र को भ्रहान से सिर्वन करेंगे, और सिर्वन करने के बाद इसकी हम विधी बताएंगे कि एक बार और सुनेंगे मंत्र में जहां नलनारी का शब्द आ रहा है, उस जगहे आप व्यक्तिगत नाम का भी श्प्रण कर सकते हैं, उस जगहे हम पढ़ सकते हैं, आरुबकारकम, उप्चचम, अमुक वशकरम, अमुक की जगहे आप नाम भी किसी का ले सकते हैं, जिससे ब्यक्तिगत किसी की समस्याय होती हैं, ब्यक्तिगत किसी से कलाय होती है, ब्यक्तिगत ब्यक्ति आपकी बात नहीं मानता तो इस जगह नर्णारी की जगहे आप उस ब्यक्ति का नाम पढ़ सकते हैं बाकि नर्णारी शब्देदी आप लेते हैं तो देखिए इस रिष्टी में धर्टी पर बहुत सारे नर्णारी हैं जहां हम जाते हैं खड़े होते हैं समाज है घर है परिबार है हर जगहे कहने का मतलब हर ब्यक को बेक्ति का नाम लेते ही नारी की जगाए तो उसी बेक्ति के उपर प्रहाओ पढ़ता है और उस बेक्ति के उपर प्रहाओ पढ़ने के बाद वो आपकी हर तरह की बात मानने लगता है ऐसे इस मंत्र के प्रमाद देखी जाते हैं चलिए अब मंत्र को हम शिद्ध करने का त कुछ आपके आसपास की बातावरन को भी मिल जाती है जिसमें इसका प्रभाव आपको देखने को मिलता है और इस मंत्र से फिर आप कोई भीकार कर सकते हैं नौरात्रों में पंचमी हो शक्तमी हो अश्तमी हो किसी भी दिन इस मंत्र का आप शाधना करें शुवेशे बढ़िया से शिनान कर लें और इसके बाद अपने पूजा इस थल पे बैठ जाएं माता भगवती को भी शिनाम ध्यान कराएं उनको तेलाकार पन करें इत्रह पन कर जो भी साधान पूजा आपको आती है कि साधी चीज़ें आपने आशन पर बैठ जाएं आशन का इदिया पूजन आता है तो आशन का फूजन करें नहीं तो अपने आशन को प्रणाम करें उस पर जल छिड़के और उसका तिलाख करें भूप भी उसे दिखाएं और नेवि माला आप रुद्राक्ष की ले सकते हैं कमल गट्टे की ले सकते हैं चंदन की माला का भी आप प्रियोग कर सकते हैं इन मैंसी कोई माला आप प्रियोग करना अनिबार है मतलब माला हाथ कोन भी होनी चाहिए आपको ध्यान देना है तो आपको आसानी से मिल जाए जो आपके घ कीजिएगा इसके बार इस मंतर का आप जापन सुरू करिए और जापन कितना करना है आपको देखिए कोई चीज हमें पानी होती है तो मेहनत करनी पढ़ती है कश्टी हमें खाना पड़ता है तो इसका आपको 11 माला जब करना है और 11 माला जब करने में कम से कम तीन से चार आपको लग सकते हैं हो शकता है जादा समय भी लग जाए तो जब आपको 11 माला जब शंपून हो जाए जब शंपून हो ने के बार आपको थोड़ी शी अगनी जला लेनी है प्रयास ये करना है कि बेदी हो, बेदी नहीं है तो खपर में भी कार चलेगा और खपर और बेदी दोनों नहीं है तो कोई आप बरतन ले लीजिए और उसमें बढ़िया अगनी पुझत कर लीजिए रखे लिजे औरma रहने करना है देखिए बंद्दि शली माता का मंत्ट है तो इस है मानगों आप बिंद्ध शली माटा कि कोई भी बीज अब देख लिएंगे देखलीजेगा किशीघ्र बूर्र के साथ पहरे एक माला आपको हवबन करनी यंव और उसके बाद अपने इस मुख्ष, शम्मुहन मंत्र, बश्षीकरण मंत्र या बश्षीकरण कवाच मंत्र का, आपको हवन करना है एक माला, सीधी एक माला ने, 108 बार. हवन समागरी में आप देख लिजएगा तेल, जव, और हवन समागरी जवाब के याद़ी हैं, सक्कार, चीनवी, सहट इसारी चीज़े, भवन समागरी बश्ष बनी मनाई याद़ी हैं, लेकिन आप सर्च कर लिजएगा कि हवन समागरी में क्या-क्या होना चाहिए, हावन समागरी में घीवी मिलाएगे और इसके बाद आप अपने हाथों से हावन करना शुरू करें हावन के लिए आप माला का इस्तेमाल अब नहीं कर सकते तो कुछ चीजें जैसे गेहूं के दाने हुगाई एक सुवाठ दाने या कुछ कंकर पत्थर एक सुवाठ दाने ऐस इसे आप किशी इंपरतन में रख लीजे और बाएहाथ से उस पंकर्व को उठाके अलग करते जाएगा या गेहूं को उठाके लग करते जाएगा और दाहिन दाहिन हैं से आप हवन डालते जाईएगा तो आपकी शंक्या पूरी हो जाईगी खुछ आप तो फो फूर अच करिए गा यह मातारानिक इस मंत्र में इन सब्दों में इतनी शक्ति दे दें कि मेरे घर की कलाहसांत हो जाए जहां कि मैं जाओ मुझे समान की प्रात्ति हो इस तरहे आप बढ़ना चेह प्रात्ना कर लीजिए परिवार में शुख मिले रोग मुट्टी में अपने आसमप चो कोड़ सकते हैं लेकिन आप ध्यान देने बाली बात है कि जो भी आपने हवन किया है उसकी भस्मी तो बचेगी ही बचेगी कुटी अगनी चली चीटों बहस्मी को किसी कपड़े के सहारे चली के सहारे बढ़िया से च्छान के आपको रख लेना है लाल रंगी कोर्थी में बांगे उसी अपनी पूजा घर में हमेशा ही स्था पुटर के रखना है कुछ भस्मी उसमें से खोड़ी यदि ज्यादा है कुछ भस्मी आप सर्देन कर सकते हैं बाकि थोड़ी भस्मी आप रख सकते हैं एक लाल नंकी कोर्थी में बांग कर अपने पूजा घर में अब इस मंत्र का ऐसा नहीं है कि शिद्र होगया तो बस कार्ष होगया इस मंत्र को सित्र करने के ज़िए आपको पाठन शुरू कर देना ज़ीखेंगे कि साइद है 10-11 दिन घुजर पाए और आपको इसका परिवर्टन रजर आने लगएगा क्योंकि हमारे जीवन में इसका परियोग भी किया है और नित्रप्रिति दिन इस मंदर का ज़्यादा नहीं कर पाते हैं लेकिन 11 बार हम जाब इस मंदर का जरूर करते हैं अपने पूचा करते हैं यह तो होगा घर की कलाहनास करने के लिए, रोग मुक्ति करने के लिए अब बात आती है कि जैसे किसी के उपर विशेश रोग है आपको उपाए दिस मंद में आ रहा है तो जो आमने भस्मी आपको रखवाई थी वो एक चुठकी भस्मी ले लिजे और माथे पर रोगी के लगा दीजे जिसको लगता है प्रेद बाधा है, तंत्र बाधा है, किसी अधिन प्रकार की वादा है फोड़ी शीवाश में लगा दीजे तो यहीं जमान में चितादीजे कले में तेला कर दीजे। ऐसा करने से उसके शरीर के अंदर की तमाम प्रकार के नकारात में पूर जाएं, नश्थ हो जाएंगे या प्रेद बाधा होगी तो आपको वहां स जिए पड़ेगा, पुरा दिधिवधान सैम है, सिंखोष सैम है, और जब आपका मंत्र 11 माला हो जाए और उसका 10-30 हाबन हो जाए, तो भसमी जो है, थोड़ी सी भसमी लेना है, और पर उस भ्यक्ति को आपको तलासना है, जिस भ्यक्ति का आपने नाम ले रखा है, उस भ्यक्ति के पास आप खड़ होंगे हैं और घड़ होने के बाद या जो भी आपके विवँस्ताये हो आपको करना हो वी आपको करते रहेगा उस ब्यक्ति के सिर है इसमें कोई ऐसी बिसेले तो नहीं है कि इसमें खुशान करें आराम से उसको आप खिला सकते हैं बस ध्यान देना है कि भस्ती जो पूरी तरह जली हुई होनी चाहिए और उसको आप खिला सकते हैं आप देखेंगे कि सायद है बहातर घंपे से उपर एक घंटा भी बढ़ पाए और इसका प्रभाव आपको देखने को मिल जाएगा और क्या-क्या हो शकता है आगे वो आप शिर्दार है मंत्र रिस्ट्सन में लिखा हुआ हुआ मिलेगा दोनों मंत्र बिनिश्वरी माता का बीज मंत्र आपको चाहिए जरूरत के लिए और यह वाला मंत्र डूनों आपको मिलेंगे बाकी 10 मंत्र को आहम स्रवणा करने के लिए भी उप्यों क्या प्रप्र कर आ रहे हैं तो आप शर्वना कर लिजЕए खरके जो भी इस मंतर से नकार आत्म फूजा दूर होती है और घर की जो माहौल होता है उसमें इसका परिबर्दन आता है उसे बना करके देखिए का आपको लाभावश्य होगा लेकिन सिद्र कर पाते हैं नहीं कर पाते हैं समय मिलता है नहीं मिलता लेकिन मंतर को पंठस्त करके नित्र जुँंए मत जी और इस समय म Videos love 3 इसा तुश्य का समय मिलने की और आधिक जानकारी ये लिए में darn आउसे में अपकर्णी